दुनिया में कीडों की अंगिनत प्रजातियां पाई जाती है कई सालों से एको सिस्टम में बैलन सही से ना होने के कारण कीडों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है ऐसे में कई कीडों की प्रजातियां ऐसी भी हैं जो बहुत ही खतरनाक हैं कई बार इनके काटने मातर से ही इनसान की जान भी जा सकती है छोटे से दिखने वाले ये कीडे आम कीडों की तरह ही लगते हैं मगर इनके अंदर इतना जहर होता है कि इनका डंक इनसान को बुरी तरह से घायल कर सकता है कीडों के छोटे आकार के कारण हम उनसे जादा नहीं डरते हैं मगर ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए छोटा आकार होने के बावजुद भी कई कीडे बहुत खतरनाक होते हैं इन कीडों से आपको दूरी बनानी चाहिए ताकि आपको नुकसान ना पहुचा सके तो आईए जानते हैं दुनिया के इन सबसे खतरनाक कीडों के बारे में तो इस खतरनाक कीडों की लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर आता है मच्छर मच्छर दुनिया भर में बड़ी मातरा में पाए जाते हैं और मच्छरों के काटने के बारे में हम ज़्यादा सोचते भी नहीं है मगर आपको बता दें कि मच्छर सबसे खतरना कीडों में गिने जाते हैं ये मच्छर कई लोगों को बड़ी बिमारियों का शिकार बना लेते हैं करीब 10 लाक लोग हर साल मच्छरों से होने वाली बिमारियों के कारण मर जाते हैं और करीब इतने ही लोग जिंदिकी भर के लिए अपाहिज भी हो जाते हैं डबली ओचो की माने तो करीब 500 मिलियन लोग हर साल मलेरिया के सिकार होते हैं जो यहां बताता है कि दुनिया भर में मच्छरों का आतंक किस तरह फैला हुआ है अगले नंबर पर है किलर मधुमक्षी शहद हम सभी को पसंद होता है मगर क्या आप जानते हैं कि इन्हें बनाने वाली मधुमक्षी कितनी जहरीली है किलर भी आम मधुमक्षियों से कई ज़्यादा खतरनाक है बता दे कि ये मक्षियां अपने शिकार का करीब एक मिल तक पीछा कर सकती है ये मधुमक्षियां इनसान की आखो और दिमाग के हिस्सों पर डंक से हमला करती है इनके शिकार से बचना करीब नामुमकिन होता है कई बार इनके हमलों से इनसान की मौत हो जाती है हमारी सूची के अगले नंबर पर है बुलेट आंट चीटियों से भला कौन डरता है हमारे घरों में ही चीटियों का होना आम बात है मगर बुलेट आंट को आप आम चीटियों जैसी बिलकुल ना समझें ये चीटी दुनिया की सबसे बड़ी चीटियों में गिनी जाती है साथ ही ये जंगली चीटियां दुनिया की सबसे जहरिली चीटिया भी मानी जाती है यह चीटियां मध्य और दक्षिन अमेरिका के तराई के इलाकों में पाई जाती हैं इन चीटियों को bullet चीटी, इनके जहरीले डंक के कारण कहा जाता है इन चीटियों को 24 आवर चीटिया भी बुलाया जाता है क्योंकि यह चीटिया जब किसी को डंक मारती है तो वह 24 घंटे तक बुरी तरह दर्द से तड़पता रहता है हमारे लिष्ट में अगले नंबर पर है मक्षिया भी हमारे आसपास बड़ी मात्रा में देखने को मिलती है मगर आपको बता दें कि मक्षियों की कुछ प्रजातियां बेहत जहरीली भी होती है ये मक्षिया जब भी किसी इंसान को काटती है उस इंसान के अंदर ये अपना लार्वा छोड़ देती है ये लार्वा इंसान की स्किन में जाकर जम जाता है और पूरे सरीर में तरह तरह की स्किन की समस्याएं देने लगता है कई बार ये कीडे मातर skin infection ही नहीं बलकि शरीर के अंदरूनी हिस्सों को भी खराब कर देती है तो दोस्तों इन मक्यों को आप कमजोर मत समझिएगा ये आपके सरीर को बरबाद भी कर सकती है अब इस सुची में अगले नंबर पर आती है fire ants दुनिया भर में इन fire चीटियों की करीब 285 प्रजातियां पाई जाती है इन चीटियों की खासियत है कि ये अपने शिकार को तब तक काटती रहती है जब तक वा पूरी तरह से अधमरा ना हो जाए आपको जानकर हैरानी होगी कि कई बार ये चीटियां लोगों को मौत के घाट तक उतार देती है क्योंकि ये चीटियां हमेशा जुंड में हमला करती है और ये अपने शिकार को खतरनाक तरीके से तरसा देती है इस तरह के चीटियों के काटने से तरह तरह की स्किन की समस्याएं भी हुआ करती हैं इन चीटियों के काटने के बाद इनसान की शरीर पर इस तरह के निशान उभर आते हैं जैसे जलने के बाद शरीर पर निशान बन जाया करते हैं इस कारण इने फायर आंट कहा जाता है इस सूची में अगले नमबर पर आते हैं किसिंग बग यह जीव जादतर मध्य अमेरिका, मैक्सिको और दक्षिन अमेरिका में देखने को मिलता है यह जीव इनसान और दूसरे जानवरों का खून पीकर जिन्दा रहता है इसलिए इसे वैंपायर बग भी कहा जाता है इसे किसिंग बग नाम इसलिए दिया गया है क्यूंकि यह इनसानों की होटों से खून चूसता है लेकिन जब भी यह किसी का खून चूसते हैं तो शरीर में ट्राइपनोसोमा क्रूजी नाम के पैरासाइट्स छोड़ते हैं जिससे चगास नाम की बीमारी होने का खतरा रहता है और इस बीमारी के कारण हर साल 12,000 से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो जाती है हमारी इस सूची के अगले नंबर पर है फनल वेब स्पाइडर यह मकडी औस्ट्रिलिया के कुछी हिस्सों में देखने को मिलता है यह इतना खतरनाक है कि इसके काटने पर अगर तुरंत इलाज ना हो तो मौत भी हो सकती है इसका जाली फनल की तरह दिखाई देता है इसलिए इसका ऐसा नामकरन किया गया है यह एक से पांच सेंटीमिटर तक लंबे होते हैं और ठंडे इलाकों में रहना पसंद करते हैं इनका दोनों डंक नीचे की तरफ है और यह इतना मजबूत है कि इनसान के नाकुन के उपर भी डंक मार सकते हैं इनके करीब 35 प्रजातियां इस दुनिया में मौझूद है जिन में से 6 प्रजातियां ऐसे हैं जो जानलेवा है तो दोस्तों ये थे दुनिया में पाए जाने वाले सबसे खतरना कीडों की प्रजातियां जिनके बारे में आपको इसलिए भी जानना था कि आप कीडों को लेकर जागरुकता और डर भी बनाएं उम्मीद है आपको ये सारी जानकारियां अच्छी लगी होंगी अगर हाँ तो इस वीडियो को खुद तक्सीमित ना रखें इसे लाइक करें और शेयर करें और ऐसे ही जानकारियों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में